जो ने लिए क्योंकि मोश्की के इंपोर्ट नहीं आवाले क्लासिस देने लोग जो इसका कॉम साथ कर राइटर वन और पेइंट वन दो समझ मागया होगा फिर इंग भी समझ मागयी क्लासिस काथ लेना है राइटर के विजो कुछ चीज़ें वो बता देगी है अब आप लो नियूज़ें नियू डॉक्यमेंटि लेते हैं इसके दर आप देखेंगे आप MS Office अगर कोई दूसरे आप software यूज़ें तो उसमें आप रिव जाते हैं तो आप पेज यूज़ें रहे हैं जैसे कि आप MS Word यूज़ें पावरपॉइंट यूज़ें तो आप जब new page यूज़े तो वही पर जाते हैं इसके इंदर आप इसके इंदर आपने कोई जैसे new आपने new पर click किया कर आपने new पर click करते हैं पावरपॉइंट को उनानी है तो आप यही से आप मलतिको फाज ना करके जाके आप उस फाइल को उस दोक्यूमेंट को ले रशते हैं इसका उस फाइल इसको सप्रेक्षोस कर देंगी कि जो बुले नी करदें जैसे की अगों करके दिखा देए जैसे अभी यह फाइल है यह क्लिक करें लिए अग्या कि आप जो आप नहीं फार्य ओपन करें घा जागा जब दिर है ऑंग इसमें सेवगर यदा अगर आपने राइटर के diaphragm किया सेवब से दिर के वो सेवगा जैसे कि मार की चलिए आपने राइटर पर काम करें आप साथ कि आपको पॉर्पाइंट ओपने करना है तो आपके अगर स्कार्ट पर गई तो यहां पर डिर्क्ली होगा अगर राइटर के अगर पावर को आपको आपने इमेज इंसर्ट के अगर जहां सेव करें और यहां से अपने न्यू फाइल उपन के और पावर कोई लेगा पो आपकोो आपको अपने हमाने करें और अपने काम किया और और उस्राने में आपको आपको से अगर साम को जिसके में इसाब अपनी सेपके में आपके अपन किया हो गाते हो है तो आप अपनी सब्सक्राइब अपनी कि वह दूसरे की कि अपने बनाहे है जब आप class कराओ गई, प्रस्ट में बता रहा हूं कि अगर मैं अब अच्छों को अगर राइटर ट्राच वाग फाइल मेनू करता हूं, तो ओपन कराने से पहले मैं उने save कराता हूं, पहले में save करना बता हूं, वो उनकी file save रहेगी तब तो वो file को open करेंगे, तो मैं ही कहते हैं तो यह file को यह, यह option को पहले skip करके, पहले में save option कराता हूं, उनके file save कराके, उनको file close कराके, net document open कराके, फिर अगर मैं आखे कर बाता हूं, पिर अखे कर बाता हूं, ठीक है, अभी तरह वहापे आ रहे हुआ है, पहले open करेंगे, open के समझ में आ गया, कैसे करते है open यह अब यह आपके दिखा जाता हूं, साथ में आप लोग भी practice करेंगे, यहां आपने क्या कर दो पहले, जो मेरे documents के दिए मैंने कुछ भी type किया, यह मैंने type किया, मैं किसी एक particular location place को, फाइल को save कर दूँगा, आपकी मर्जी है अपनी फाइल को कहां पर save करना चाते हैं, desktop पर करना चाते हैं, डॉक्यमेंटर में करना चाते हैं, जहां भी आपकी मर्जी है, मैंने इस पारे document को, पहले save कर दूँगा, जब आप state करते हो, आप लोग पेंटर भी फाइल को save क्या होगा, बता होगा जो यहां पर option नहीं दिखाए ते हैं, इसको क्या बहुते हैं, जब आप फाइल को save करें, save करने के लिए अपने क्या कि आप file menu पे click किया, पहले बस्तिक लेता हैं फिर आप लोग भी file को save कोईना, हमने file menu पे click किया, save option पे click किया, हमारे history के कुछ box आगया, यहां पे जो आप सबसे पहले जो यह option आगया, यहां पे desktop लिखा हुआ है, यह आपका address bar है, location मतलब जैसे आपकी file कोई, आप जैसे आप रहते हो, आपकी location नहीं आप तहां है, तो गुर्मा में रहे रहे हो, यह कोई चेज आपको कहीं पे रखना है तो कहां पे आप रखना होगी, आपको book की है, आपका book काहां पर रखना चाहते हो, raw में रखना चाहते हो, back के अंदर रखना चाहते हो, तो वह एक रखना के रखना हो, इसी तरीके ने यहां पे, यह आपका address bar, इसको computer की language इसको address bar बोलेंगे, लेकिं बच्चों को आप experience करने के लिए इस तरीके example दे सकते हो, कि यह एक location है, जैसे आप अदगने के area में रहते हो, कोई चीज को रखना है, तो आप इसे गर प्रखते हो, कोई यह घर के example दे सकते हो, कि आपका घर है, दूसरा room है, drawing room है, यह भी यह है, address bar, तो यह हमारा क्या आई है, address bar, यहाँ पर आप जब क्लिक करोगे, जहाँ अलगर जो different location है, यह आपको drop down तो यह बटन रखेंगे, यह आपको होगा एक यहाँ नहीं, यहाँ पर आपका जब क्लिक करोगे, नीचे जितने भी location computer के हैं, यहाँ पर आजाएगा, जिस भी location आपको select करने हैं, यह दूसरा जो आपको यहाँ पर लोकेशन यह है, यह scroll, अब आप इसको यहाँ से scroll करोगे, यहाँ पर भी अलग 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 location folders यहाँ बजे हुए हैं, कि आपको इस पर्टिक्लर folder में करने हैं, जो आपने folder बना रहा हैं, तो folders अब आपको यहाँ पर इससे QM मेर के यहाँ पर इससे folder यहाँ पर दिखाए दिए रहे हैं, अलगले नम से मैंने folders, files, जो अलगले locations हैं, वो यहाँ पर सोग कर रहा हैं, तो आप यहाँ दे सोग select करके, आप files वहाँ पर save कर सकते हो, ठीक है, वो आपके मरती है, आप file save करना चाहते हो, मुझे desktop पर करना है, किसी लिए मैंने desktop यह करने दिया, ठीक है, अगर आपको change करना है आप change कर सकते हो, उसके बाद यहाँ पर file name, यहाँ पर file name clear करेंगे, जिस नाम से भी आपको file save करना है, वो हमें आपने नाम लिखेंगे, और फिर save पर click करनेगे, यहाँ आपने open menu पर click किया है, open sub menu पर click किया है, अभी मैं यहाँ पर save करना बता रहा हूँ, जब आप open पर click करके तो open पर options होएगा है, save पर click करेंगे, तो आप देखो कि जो मेरी file है, वो मेरे नाम से यहाँ पर save होगया, आप लोगों लिखेंगे लिया, यहाँ पर देखो, यहाँ पर बरत कुमार है कि आगे, उसे पीचे OTT लिखा होगा है, यह file के लिखेंगे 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 लिखेंगे, हमारी text document file है, इसलिए यहाँ पर OTT लिखा है, क्योंकि यह open office हम यूज़ करने हैं यहाँ पर, अगर आप कोई दूसरे, MS Office उज़ करते हैं, वहाँ पर अगर word उज़ करते हैं, क्योंकि यहाँ आप में, डॉक्स के भी कुछ लिखावाता है, सर्ब यह कह रहाँ कि, जो OTT है, जो OTT, वो file है, वो extension नहीं शो करता है, वह extension नहीं शो करता है, वरत कुमार file का नाम है OTT, open document text मतलब यह हमारी writer की file है, हमारी writer की file है, अब यह सर्वे OTT है, अडाज सर्वा नहीं से, dot, dot OTT.